प्रेरणा, खुद को और दूसरों को हर रोज़ प्रेरित करना। दोस्तों, हम सभी अपने जीवन में प्रेरित हैं, लेकिन कोई सही तो कोई गलत तरीके से प्रेरित है। आइए इसे समझते हैं एक कहानी से। लेखक कहता है, जब मैं टोरंटो में था तो मैंने दो भाइयों की कहानी सुनी। उनमें से एक नशीली दवाओं का आदी था और अपने परिवार के लोगों को अक्सर मारा पीटा करता था, जबकि दूसरा काफ़ी सफल व्यापारी था। वो समाज में सम्मानित था और उसका एक अच्छा परिवार था। एक ही माँ बाप द्वारा पाले गए, एक ही माहौल में पले बढ़े दो भाई एक दूसरे से इतने अलग कैसे हो गए? पहले भाई से पूछा गया कि आप ये सब क्यों करते हैं? आप नशीली दवाओं के आदी हैं, शराबी हैं, अपने परिवार के लोगों को पीटते हैं, आपको ये सब करने की प्रेरणा कहाँ से मिलती है? उसने जवाब दिया, मेरे पिता से। मेरे पिता नशीली दवाओं के आदी थे, शराबी थे और अपने परिवार के लोगों को पीटा करते थे। फिर आप मुझसे क्या बनने की उम्मीद करते हैं? उन्हीं की वजह से मैं ऐसा बन गया हूँ। दूसरे भाई से पूछा गया, आप सारे सही काम क्यों करते हैं? आपकी प्रेरणा का स्रोत क्या है? और ज़रा सोचिए उसने क्या कहा। जब मैं छोटा था तो अपने पिताजी को शराब के नशे में धुत और सारे गलत काम करते हुए देखा करता था। मैंने उसी समय सोच लिया था कि मुझे उनके जैसा नहीं बनना है। दोस्तों, दोनों भाई एक ही स्रोत से प्रेरणा हासिल कर रहे थे, लेकिन एक उसका इस्तेमाल सही ढंग से और दूसरा गलत ढंग से कर रहा था। गलत ढंग की प्रेरणा इंसान को आसान रास्ता अपनाने की इच्छा पैदा करती है, लेकिन अंत में वही रास्ता ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, प्रेरणा कई तरह की होती है, जैसे भय से उत्पन्न प्रेरणा या बाहरी प्रेरणा। एक कंपनी पेंशन योजना शुरू करना चाहती थी। योजना को लागू करने के लिए ज़रूरी था उसे सारे कर्मचारी मंजूरी दें। जॉन के अलावा हर कर्मचारी ने उस योजना को मंजूरी देने के लिए दस्तखत कर दिए। योजना अच्छी थी और सभी कर्मचारियों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद थी, लेकिन जॉन के दस्तखत न करने से रुकावट पैदा हो गई थी। जॉन के सुपरवाइज़र और साथी कर्मचारियों ने उसे दस्तखत करने के लिए काफ़ी कोशिश की मनाने की, पर असफल रहे। आखिरकार कंपनी के मालिक ने जॉन को अपने दफ्तर में बुलाकर कहा, जॉन यहाँ पेन रखी है और साथ में पेंशन योजना के वे सभी कागजात भी रखे हुए हैं जिसमें शामिल होने के लिए तुम्हें दस्तखत करने हैं। अगर तुम इस योजना में शामिल नहीं होना चाहते तो इसी वक्त तुम्हें नौकरी से निकाल दिया जाएगा। जॉन ने दस्तखत कर दिए। तब कंपनी के मालिक ने पूछा कि उसने दस्तखत पहले क्यों नहीं किए थे। जॉन ने जवाब दिया, इससे पहले किसी ने इस योजना के बारे में इतनी अच्छी तरह से नहीं समझाया था जिस तरह आपने समझाया है। आंतरिक प्रेरणा। एक लड़का फुटबॉल खेलने की प्रैक्टिस करने लगातार आता था, लेकिन वो कभी टीम में शामिल नहीं हो सका। जब वो प्रैक्टिस करता था तो उसके पिता मैदान के किनारे बैठकर उसका इंतज़ार करते रहते थे। मैच शुरू हुआ तो वो लड़का चार दिन तक प्रैक्टिस करने नहीं आया। वो क्वार्टर फाइनल और सेमीफाइनल के मैचों के दौरान भी नहीं दिखा, लेकिन वो लड़का फाइनल के दिन आया और उसने कोच के पास जाकर कहा, आपने मुझे हमेशा रिजर्व खिलाड़ियों में ही रखा है, कभी टीम में खेलने का मौका नहीं दिया, लेकिन कृपा करके आज मुझे खेलने दें। कोच ने कहा, बेटा मुझे दुख है कि मैंने तुम्हें ये मौका नहीं दिया। टीम में तुमसे अच्छे खिलाड़ी मौजूद हैं, इसके अलावा ये फाइनल मैच है, स्कूल की इज्जत दांव पर लगी है, मैं तुम्हें ये मौका देकर खतरा मोल नहीं ले सकता। लड़के ने मिन्नत करते हुए कहा, सर मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं आपके विश्वास को नहीं तोड़ूंगा। मेरी आपसे विनती है कि मुझे खेलने दें। कोच ने इससे पहले लड़के को कभी इस तरह विनती करते हुए नहीं देखा था। उसने कहा, ठीक है जाओ, लेकिन याद रखना कि मैंने ये निर्णय अपने ही बेहतर फैसले के ख़िलाफ़ लिया है और यहाँ पे स्कूल की इज्जत दांव पर लगी है, मुझे शर्मिंदा ना होना पड़े। खेल शुरू हुआ और लड़का तूफान की तरह खेला। उसे जब भी गेंद मिली उसने गोल मार दिया। उसकी टीम को शानदार जीत मिली। खेल खत्म होने के बाद कोच ने उस लड़के के पास जाकर कहा, बेटा मैं इतना गलत कैसे हो सकता हूँ? मैंने तुम्हें पहले कभी इस तरह खेलते हुए नहीं देखा, ये चमत्कार कैसे हुआ? तुम इतना अच्छा कैसे खेल गए? लड़के ने जवाब दिया, सर आज मेरे पिताजी मुझे खेलते हुए देख रहे थे। कोच ने मुड़कर उस जगह को देखा जहाँ उसके पिताजी बैठा करते थे, लेकिन वहाँ पर कोई नहीं बैठा था। उसने पूछा, बेटा तुम जब भी प्रैक्टिस करने आते थे तो तुम्हारे पिताजी वहाँ बैठा करते थे, लेकिन आज तो वहाँ पर कोई भी नहीं है। लड़के ने उत्तर दिया, कोच मैंने आपको ये कभी नहीं बताया कि मेरे पिताजी अंधे थे। चार दिन पहले उनकी मृत्यु हो गई। आज वो पहली बार मुझे ऊपर से देख रहे थे। दोस्तों, आंतरिक प्रेरणा टिकाऊ होती है क्योंकि ये इंसान के अंदर ही जन्म लेती है। सफलता पाने के लिए अपनी प्रेरणा को पहचानने और लगातार शक्तिशाली बनाने की ज़रूरत होती है। अपने लक्ष्य को लिखिए और उसे अपने सामने रखकर सुबह शाम पढ़ा कीजिए। प्रोत्साहन प्रेरणा। बाहरी प्रेरणा कई तरह के प्रोत्साहनों, बोनस, कमीशन, मान्यता आदि के रूप में भी दी जा सकती है। प्रोत्साहन प्रेरणा का सबसे बड़ा लाभ ये है कि जब तक असरदार प्रोत्साहन मिलता रहेगा तब तक ये काफ़ी कारगर साबित होती है। ज़रा उस गधे के बारे में सोचिए जिसके आगे एक गाजर लटक रही हो और पीछे एक गाड़ी जुती हुई हो। इस मामले में प्रोत्साहन प्रेरणा कारगर तभी साबित होगी जब गधा काफ़ी भूखा हो, गाजर मीठी हो, गाड़ी पर लदा बोझ हल्का हो। समय समय पर हमको गधे को थोड़ी सी गाजर खाने के लिए देनी होगी, वरना उसका उत्साह खत्म हो जाएगा। थोड़ी गाजर खा लेने के बाद जब गधे का पेट भर जाएगा तो हमको उसके फिर भूखे होने का इंतज़ार करना पड़ेगा ताकि वो गाजर खाने के लिए गाड़ी खींचे। दोस्तों, हमारी ज़िंदगी में भी यही सिलसिला देखने को मिलता है। जैसे सेल्समैन अपना कोटा पूरा होते ही काम करना बंद कर देते हैं क्योंकि उनकी प्रेरणा कोटा पूरा होने तक ही सीमित होती है। दोस्तों, ऐसी प्रेरणा बाहरी है, अंदरूनी नहीं। दोस्तों, लोग कोई भी काम अपनी वजह से करते हैं, हमारी वजह से नहीं। लेखक ने इसको एक घटना के द्वारा समझाया है जो कि राल्फ वाल्डो इमरसन के साथ हुई थी।
एक बार इमरसन और उसका बेटा एक बछड़े को बखार में घुसाने की कोशिश कर रहे थे। बछड़े को खींच खींच कर और धक्का दे देकर बाप बेटे बुरी तरह थक गए थे, पर बछड़ा बखार में नहीं घुसा। तभी एक छोटी सी लड़की उधर से गुजरी, उसने अपनी नन्ही सी उंगली बछड़े के मुंह में डाल दी। उसके बाद तो बछड़ा उंगली को चूसते हुए उस लड़की के पीछे पीछे बखार में बड़े आराम से चला गया। दोस्तों, हम जिस मकसद को हासिल करना चाहते हैं वो है आत्म प्रेरणा, यानी एक ऐसी स्थिति जिसमें लोग कोई काम किसी दूसरे की वजह से नहीं बल्कि अपनी खुद की वजह से करते हैं। ऐसी प्रेरणा ही टिकाऊ होती है। याद रखिए, सबसे बड़ी प्रेरणा शक्ति है हमारा विश्वास। तो खुद पर विश्वास रखिए, खुद को और दूसरों को हर रोज़ प्रेरित करते रहिए। धन्यवाद।